Hello friends, you are welcome in million concepts of English. TGT का सिलेबस पूरा हो गया है। यदि आप हमारे सारे प्लेलिस्ट के वीडियोज़ को देख लेते हैं तो टीजीटी में जो लिटरेरी फील्ड है उसमें 100% आपको सफलता मिलेगी। जो बचा हुआ है वो थोड़ा सा हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर है, उसमें भी आज हम Neo-classical Age पढ़ेंगे और उसकी फर्स्ट हाफ पढ़ेंगे। और आप जानते हैं कि रीस्टोरेशन पीरियड तक हम पूरा लिटरेचर का जो हिस्ट्री है वो भी कर चुके हैं। चलिए इसको जानते हैं। तो इस एटीन सेंचुरी के फर्स्ट हाफ में जो लिटरेरी फील्ड में डेवलपमेंट हुआ है उसको जानेंगे। तो पहले जानेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, फिर इस हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से क्या लिटरेरी टेंडेंसीज आती हैं एटीन सेंचुरी की लिटरेचर में, इस एज को क्यों क्वीन एन की एज कहा जाता है, एज ऑफ प्रोज कहा जाता है, क्लासिकल एज, एगस्टन एज कहा जाता है और दूसरे Age Of Pope भी कहा जाता है। तो ये पोप का मतलब रिप्रेजेंटेटिव राइटर रहे हैं पोप, तो इसलिए Age Of Pope कहा जाता है। ये क्यों जा-, कहा जाता है इनको हम जानेंगे और इसके फेमस जो पोइट्स और राइटर्स हैं उनको जानेंगे और इसके ओवरऑल जो करेक्टरिस्टिक्स हैं ऑफ दिस पीरियड की उसके बारे में जानेंगे। तो आपके Age Of Pope जो कि 1700 से लेकर के 1750 तक रहती है और 1700 से 1745 तक एगस्टन एज या Neo-classical Age के नाम से जानते हैं। इन पीरियड के बारे में ही पढ़ेंगे। और ये जो एटीन सेंचुरी में अदर हैं, एज ऑफ सेंसिबिलिटी और एज ऑफ ट्रांजिशन, इसको हम सेकंड पार्ट में इसके ले लेंगे। क्योंकि अब हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो फ्रेंड्स बहुत ध्यान से सुनना कि जो एटीन्थ सेंचुरी की लिटरेचर है, इसमें फर्स्ट हाफ के या टोटल एटीन सेंचुरी की लिटरेचर की बात करें तो जो ग्लोरियस रिवोल्यूशन ऑफ इंग्लैंड है, यानी कि 1688 की जो क्रांति है उसका लिटरेचर पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। पूरे लिटरेचर जो first half of eighteen century है वो ग्लोरियस रिवोल्यूशन से प्रभावित रहती है। तो इसके बारे में जानना थोड़ा ज़रूरी है और क्या-क्या इसके रिजल्ट आए लिटरेचर पर और कैसे कैसे ये एज ऑफ प्रोज कहलाई, कैसे कैसे और सारी इवेंट हुई, तो उन सारी के बारे में हम जानेंगे।
जो पहला प्रभाव तो यही देखने को मिलता है, the end of the long struggle for religious and political freedom in England, कि बरसों से जो संघर्ष चला आ रहा था रिलीजियस और पॉलिटिकल फ्रीडम के लिए, तो ग्लोरियस रिवॉल्यूशन इस स्ट्रगल को समाप्त कर देती है। आप बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं कि 30 जनवरी सोलह सौ उनचास को किंग चार्ल्स फर्स्ट को बीहेडेड कर दिया जाता है। उनका पुत्र जो है फ्रांस भाग जाता है चार्ल्स सेकेंड, फिर उसका रिस्टोरेशन होता है। और इधर आपका जेम्स सेकेंड 1688 में ग्लोरियस रिवॉल्यूशन में उसको गद्दी से हटा दिया जाता है और उसकी पुत्री को मैरी को और उसके सन इन लॉ को गद्दी पर बैठा दिया जाता है। तो ये जो इवेंट होती हैं ये सारी कुछ रिलीजियस और पॉलिटिकल फ्रीडम के लिए होती हैं जो ग्लोरियस रिवॉल्यूशन से मिल जाती हैं। तो बहुत बड़ी इवेंट ये रहती है। दूसरा, इसने जो लास्ट स्टुअर्ट किंग्स थे, क्योंकि जेम्स फर्स्ट से लेकर के और मैरी तक और यहाँ पर आपकी एंड तक ये सब स्टुअर्ट किंग रहे हैं। तो उसके बाद आपकी जॉर्जियन एज आती है। तो ये जो आपकी ग्लोरियस रिवॉल्यूशन है इस स्टुअर्ट किंग को, इस स्टुअर्ट किंग की जो डेंसिटी है उसको समाप्त कर देती है। दूसरा जो अगला <clears throat> मेन इफेक्ट आया वो आया कि जो डिवाइन राइट्स ऑफ किंग है वो हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। आपको बहुत अच्छी तरह पता है कि डिवाइन राइट्स ऑफ किंग्स के जो शुरू करने वाले थे वो थे आपके king James first. James first क्या था ये? इसमें राजा ये मानते थे कि जो राजा को राइट्स मिले हुए हैं वो ईश्वर के द्वारा मिले हुए हैं। So kings, king is not responsible, not accountable for any earthly power, either parliament और एनी लॉर्ड्स एंड लेडीज। यानी ना तो पार्लियामेंट के लिए, यानी किसी भी अर्थली पावर के लिए किंग अकाउंटेबल नहीं है, उत्तरदायी नहीं है। तो ये जो डिवाइन राइट्स है जो राजा को असीमित शक्तियां देता था वो समाप्त हो जाता है। बहुत बड़ा पॉइंट है ये।
तीसरे जो ये जो राइट बिल है ये वाला, ये बेहतर चेंज लाता है सोशल डेवलपमेंट में, पॉलिटिकल डेवलपमेंट में। समझिए ये क्या है। देखिए, विलियम ऑफ ऑरेंज और उसकी वाइफ मैरी दोनों गद्दी पर बैठते हैं तो 1688 से लेकर सोलह सौ, सॉरी, 1702 तक ये शासन करते हैं। तो इसी दौरान 1689 में गद्दी पर बैठते ही बिल ऑफ राइट्स जो है एक्शन में आता है और इस बिल को टॉलरेशन एक्ट भी कहा जाता है। तो ये जो एक्ट है ये प्रभाव डालता है पूरी की पूरी लिटरेचर पर, पूरी की पूरी एटीन सेंचुरी की लिटरेचर पर। देखिए क्या था इस <clears throat> बिल ऑफ राइट के एक्ट के अनुसार, जिसको टॉलरेशन एक्ट भी कहा जाता है, तो the toleration act guaranteed freedom of worship to non conformist. तो जो किसी भी नॉन कन्फर्मिस्ट का अर्थ है जो किसी भी चर्च को नहीं मानते थे, तो उनको भी फ्रीडम ऑफ वर्शिप दी गई। तो आप जानते हैं यही कारण था कि जो पॉलिटिकल और आपकी रिलीजियस फ्रीडम थी वो इस एक्ट के द्वारा मिल जाती है, इस ग्लोरियस रिवॉल्यूशन के द्वारा मिल जाती है। अगली बात, the bill firmly established the principles of regular parliament, free elections, freedom of speech within parliaments, known today as parliament privilege. इन, इस बिंदु को समझिए, इस पॉइंट को समझिए। इस एक्ट के द्वारा रेगुलर पार्लियामेंट के सिद्धांत बनते हैं कि अब पार्लियामेंट नियमित रूप से फ्री इलेक्शन के द्वारा चुनी जाएगी। पार्लियामेंट में स्पीच की फ्रीडम इस रिवॉल्यूशन द्वारा मिली, इस एक्ट के द्वारा मिली। तो कहने का मतलब है ये आपकी पॉलिटिकल फ्रीडम मिल गई, पार्लियामेंट को बार-बार चुना जाने लगा। तो इससे क्या होता है कि जो total freedom of religious and political थी वो आपको प्राप्त हो गई। तो ये बहुत बड़ी घटना हुई। और इसके बाद क्या होता है कि पार्लियामेंट क्या कहती है, it also include no right of taxation without parliament's agreement, freedom from government interference.
पार्लियामेंट की अनुमति के बिना राजा जो है किसी भी तरह के टैक्स को नहीं लगा सकता था और पहले डिवाइन राइट्स के अनुसार वो किसी को सुनता ही नहीं था, असीमित उसको शक्तियाँ प्राप्त थीं। लेकिन अब कोई भी एक्शन लेना है तो without parliament king can not take any kinds of action. और इसके बाद जो इंडिविजुअल राइट्स थे उनको बढ़ावा मिला और include the, including the prohibition of cruel and unusual punishment. तो पहले जो सेवर पनिशमेंट दिए जाते थे उन पर भी रोक लगी। तो कह सकते हैं कि सोशल, पॉलिटिकल, रिलीजियस हर प्रकार की स्वतंत्रता यहाँ से मिल जाती है। अब इसके परिणाम लिटरेचर पर क्या होते हैं वो समझने की बात है। तो effects of religion, revolution on our literature, समझना ही जो आपने कारण समझ गए क्या क्या मिला और उसका प्रभाव क्या पड़ा, अब समझिए। The first half of the eighteenth century is remarkable for rapid social and development in England. तो नेचुरल है कि अगर ऐसी शर्तें आपको मिल जाएँगी, फ्रीडम मिल जाएगी, तो जो आपका सोशल डेवलपमेंट होगा वो तो तेज हो ही जाएगा। दूसरा क्या होता है कि पहले आपने देखा कि जो इंग्लिश लोगों की शक्ति लग रही थी वो किस में लग रही थी? रिलीजियस एंड पॉलिटिकल फ्रीडम के लिए। अब किस में लगा रहे थे? The English man spent his tremendous energy in endless political discussion in efforts to improve his government. कि अब क्या होता है कि जो इंग्लिश लोग थे वो इस बिल के बाद अपनी ऊर्जा और शक्ति को अपनी अंतहीन पॉलिटिकल डिस्कशन द्वारा अपनी सरकार को बेहतर बनाने के प्रयास में खर्च करने लगे। तो अपना समय जो व्यतीत करने लगे वो अपनी गवर्नमेंट को अपने प्रयासों से सुधारने का करने लगे। अब समाज में पॉलिटिकल, रिलीजियस, सोशल चर्चाएँ होने लगी, बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। अब और जानते हो कि आप जानते हैं कि जो आपकी रेगुलर पार्लियामेंट आई तो इलेक्शन आए, फ्री इलेक्शन, तो भाई फ्री इलेक्शन के लिए वोट वर नाउ नेसेसरी। अब वोट नेसेसरी थे, अब वोट नेसेसरी थे तो जो राजनेता थे उनको अपनी वोट, वोट प्राप्त करने के लिए अपने आइडियाज़, अपने फैक्ट, आर्गूमेंट्स और इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत थी। तो इन सारी कंडीशन को देख करके इस एज में कॉफ़ी हाउसेस और प्राइवेट क्लब्स का जन्म होता है। तो यहाँ से प्रश्न बनता है कि एटीन सेंचुरी में कॉफ़ी हाउसेस और प्राइवेट क्लब्स से प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखना। तो क्यों जन्म हुए इन कॉफ़ी हाउसेस का, जो परंपरा आई, ट्रेडिशन आई, वो क्यों आई, क्यों प्राइवेट क्लब्स की ट्रेडिशन आई, तो समझिए क्यों आई। तो ये कह रहे हैं in a single generation nearly 2000 public coffee houses sprang up in London alone. अकेले लंदन में, पूरे इंग्लैंड की तो बात छोड़िए, लंदन सिटी में लगभग 2000 कॉफ़ी हाउसेस थे। और इसके अलावा आपके बहुत सारे प्राइवेट क्लब्स भी फ्लोरिश हुए। तो ये क्या थे? These were centre of gossip, गपशप के केंद्र थे। यहाँ पर लोग आपस में चर्चा करते थे और कौन-कौन से बातों पर चर्चा करते थे? Topics discussed including political and political scandals, daily gossip, fashion, current event, debates surrounding philosophy and natural science. यानी कि राजनीति पर, राजनीतिक घोटालों पर, रोजाना की जो बातें होती थी, करंट इवेंट्स पर, इन सारी बातों पर, विज्ञान पर चर्चा हुआ करती थी। अब आप समझ गए होंगे कि जो आपके कॉफ़ी हाउस और प्राइवेट क्लब्स थे, इनकी क्या इम्पोर्टेंस थी आपके सोशल, पॉलिटिकल, रिलीजियस डेवलपमेंट में। लेकिन यहीं तक नहीं रुके, तो आपका जो एटीन सेंचुरी की शुरुआत है वो आपके डेली न्यूज़पेपर का यहाँ पर शुरुआत होती है। तो 1702 में, यानी कि एटीन सेंचुरी की शुरुआत में ही पहला न्यूज़पेपर आपका पब्लिश होता है 1702 में लंदन में, और इसका नाम होता है द डेली करंट। तो आप जानते हैं कि एटीन सेंचुरी जो है इसमें बुक, न्यूज़पेपर, मैगजीन ये आपके chief instrument of nations progress, यानी कि एक राष्ट्र की प्रोग्रेस के चीफ इंस्ट्रूमेंट बन जाते हैं। क्योंकि वहीं तक नहीं, क्योंकि कॉफ़ी हाउसेस से काम नहीं चला, अब अपने विचार, फैक्ट्स पूरे लंदन में फैलाने थे, तो समाचार पत्रों का जन्म होता है। इसके बाद फेमस मैगजीन्स का, पीरियडिकल्स का जन्म होता है।
रिव्यू मैगजीन है, इसको डैनियल डिफो 1704 में शुरू करते हैं। टैटलर को रिचर्ड स्टील शुरू करते हैं। स्पेक्टेटर को स्टील और जोसेफ एडिसन दोनों 1711 में स्टार्ट करते हैं। इंटेलिजेंसर जोनाथन स्विफ्ट और थॉमस शेरिडन 1721 में शुरू करते हैं। अदर न्यूज़पेपर का नाम है द एग्जामिनर, जिसको शुरुआत करते हैं जॉन मॉर्फ्यू और जिसके एडिटर रहे होते हैं जोनाथन स्विफ्ट, जो कि 1710 से चौदह, 1714 तक यानी कि चार वर्ष तक इसके एडिटर रहते हैं। तो समझ गए होंगे आप कि क्यों कॉफ़ी हाउसेस, क्यों न्यूज़पेपर और क्यों ये आपके पीरियडिकल्स या मैगजीन शुरू होती हैं। तो यही कारण है इस एज को एज ऑफ प्रोज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अपने फैक्ट को, अपने आइडियाज़ को, अपने आर्गुमेंट्स को पोइम के माध्यम से पहुंचाना कठिन होता है और प्रोज से पहुंचाना सरल होता है। इसलिए सटायर रही हो, ऐसे रहे हो या आपके नॉवेल रहे हों, इनके द्वारा लोगों तक सूचनाएँ पहुंचाई गई, तो इसलिए इस एज को एज ऑफ प्रोज कहा जाता है। क्यों कहा जाता है समझ गए होंगे आप। अब बात आती है लिटरेरी टेंडेंसी की। तो आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि लिटरेरी टेंडेंसी जो पैदा होती हैं वो वहाँ की सोशल कंडीशंस के अनुसार उत्पन्न होती हैं। तो जो फर्स्ट लिटरेरी टेंडेंसी होती है वो है the tendency of realism in subject matter. तो समाज की जब आप बातों को ज्यों का त्यों करेंगे तो उसे हम सब्जेक्ट मैटर की रियलिज्म कहेंगे, क्योंकि वास्तविकता इस समय के राइटर्स ने, पोइट्स ने प्रस्तुत की। दूसरी बात है the tendency of polish and refinement of expression. ये तो आप समझ ही गए होंगे, सरल है, लेकिन polish and refinement of expression क्या कहलाता है वो समझिए। देखिए, पॉलिश एंड रिफाइनमेंट का मतलब है कि समाज में जो बहुमत की आवाज़ है, जो सामाजिक परिस्थितियाँ जो समाज की हैं उसमें बहुमत क्या चाहता है, मेजॉरिटी क्या चाहती है, उस एक्ट ऑफ सोशल सिचुएशन को पहचानना पॉलिश एंड रिफाइनमेंट कहलाता है। पोलाइट और आपके वेल मैनर्ड वे में अपनी बातों को कहना पॉलिश एंड रिफाइनमेंट कहलाता है। अपनी बात को कॉन्फिडेंटली रियलिज्म सिचुएशन में रखना पॉलिश और रिफाइनमेंट कहलाता है। और सोशल स्किल में, सोशल कंडीशन में मजबूत तरह से समझना, यानी कि समाज को अच्छी तरह से समझना और उसको प्रस्तुत करना, ये आपका पॉलिश एंड रिफाइनमेंट एक्सप्रेशन कहलाता है। तो ये, ये जो टेंडेंसी है ये इस एज में देखने को मिलती है। तीसरी जो टेंडेंसी है वो देखने को मिलती है आपकी, जो थर्ड टेंडेंसी है is shown the prevalence of satire resulting from unfortunate union of politics with literature. जब पॉलिटिक्स को लिटरेचर में यूज किया जाता है तो फिर वो सटायर बन जाती है। आज के समय में भी आप देख रहे होंगे जितने भी कवि रहे हैं वो सटायर कर रहे हैं, तो व्यंग, तो ये एज जो है सटायर की कहलाती है। इस टेंडेंसी बहुत देखने को मिलती है। तो टेंडेंसी समझ गए होंगे आप। अब हम बात करते हैं कि जो एज है आपकी Queen Anne, prose, classical age, Augustan age, age of Pope, इनके नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि जो विलियम ऑफ ऑरेंज होते हैं 1702 में उनकी मृत्यु के बाद जो एन की क्वीन एन गद्दी पर बैठती हैं, जो कि जेम्स सेकंड की दूसरी पुत्री होती हैं। मैरी पहली होती है और ये दूसरी पुत्री होती है। बहुत ज़्यादा इनका लिटरेचर के फील्ड में कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं रहा कि जिस प्रकार एलिजाबेथ के एज में एलिजाबेथ, क्वीन एलिजाबेथ का प्रभाव रहा है, लेकिन इनका कोई प्रभाव नहीं रहा है। ये जानी जाती हैं यूनियन ऑफ सॉवरेन से। आप जानते हैं कि जेम्स फर्स्ट 1603 में जब गद्दी पर बैठते हैं तो वो इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और आयरलैंड के संयुक्त राजा बनते हैं, लेकिन वहाँ जो सॉवरेन है वो कंबाइन नहीं होता है, जुड़ता नहीं है, उनके संयुक्त रूप से शासन देखते हैं तीनों जगह का। लेकिन इन 1707 फर्स्ट मई की बात हो रही है, एक्ट ऑफ यूनियन पारित होता है, उसके अनुसार इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड के जो सॉवरेन है वो आपके इकट्ठे हो जाते हैं और फिर ये जो स्टेट है वो ग्रेट ब्रिटेन के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से ग्रेट ब्रिटेन का जन्म होता है। और she was the last ruler of Stuart dynasty, ये तो जानते ही हैं। और क्वीन एन की डेथ के बाद जो एज शुरू होती है वो जॉर्जियन एज शुरू होती है, जो 1714 से लेकर 1830 तक चलती है। इसके बाद आपका विक्टोरियन एज आ जाती है तो जॉर्ज फर्स्ट पहले राजा होते हैं और जॉर्ज फिफ्थ जो है वो आपके अंतिम राजा होते हैं जॉर्जियन एज के। और ये एज जो होती है जॉर्जियन एज, वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की रेडी रेडिकलिज्म, रेडिकलिज्म का मतलब है उग्र सुधारवाद और रिप्रेशन का मतलब होता है दमनकारी नीतियाँ, तो दमनवाद की एज होती है। और इसमें लग्जरी के साथ साथ एक तरफ लग्जरी होती है, दूसरी तरफ पॉवर्टी भी पाई जाती है। हालांकि इन बातों का आपके टीजीटी से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, लेकिन जान लेते हैं इस एज को एज ऑफ प्रोज कहा जाता है। तो ये तो क्यों कहा जाता है ये तो आपने जान ही लिया, क्योंकि ज़रूरत प्रोज की पड़ी। लेकिन ये इम्पोर्टेंट बनता है कि who called eighteen century the age of prose. तो ये थे Matthew Arnold stated that eighteen century was the age of prose and reason. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। और जो ग्रेट नाम आते हैं वो आपके जोनाथन स्विफ्ट हैं, जोसेफ एडिसन हैं, Richard Steele, Daniel Defoe, Samuel Johnson. तो सैमुअल जॉनसन को हम सेपरेट पढ़ेंगे। अब ये जो प्रोज राइटर थे वो आपके हाई क्वालिटी के प्रोज राइटर हैं। इन लोगों ने सटायर के साथ साथ आपकी पॉलिटिकल राइटिंग भी की थी। तो देखिए पॉलिटिकल राइटिंग में आप जानते हो कि उस समय दो पार्टियां थीं, विग और टोरी, दो पार्टी थी। और ये दोनों पार्टियां, the Whig party stood for the pre eminence of personal freedom और टोरी जो थी ऑफ रॉयल डिवाइन राइट। तो आप जानते हैं कि पर्सनल फ्रीडम मिली थी तो उसके पक्ष में विग पार्टी थी जो पार्लियामेंट के पक्ष में थी, और जो टोरी थे वो आपके राजा के पक्ष में थी, किंग के पक्ष में। और the Tories recruited chiefly from the landed classes while the Whigs represented represent the trading classes. तो जो टोरी पार्टी में जुड़े हुए लोग थे वो आपके जमींदार वर्ग से, किसान वर्ग से, गरीब वर्ग से जुड़े थे, और जबकि आपके विग पार्टी में जो रिप्रेजेंट करते थे वो आपके बिजनेस क्लास के लोग थे, यानी व्यापारिक वर्ग था। तो इधर आप मान सकते हो गरीबों को और इधर मान सकते हो अमीर लोगों को। और हम कहें रिलीजन के मामले में तो in the matter of religion the Whigs were low churchmen and the Tories were high churchmen. तो लो चर्चमैन वो लोग होते हैं जो आपके प्रोटेस्टेंट धर्म के अनुयायी होते हैं और जो एंग्लिकन चर्च को मानते हैं, और जो हाई चर्च के लोग होते हैं वो आपके कैथोलिज्म को मानते हैं। ये पहले भी पढ़ चुके हैं।
और ये दोनों, ये जो दोनों पार्टियाँ थीं वो अपने साथ अपने लेखकों को रखती थीं, अपने पक्ष में लिखने के लिए उनको सहायता देती थीं, लेखकों को पद दिए जाते थे, प्रतिष्ठा दी जाती थी और साथ साथ पेंशन भी दी जाती थी। तो हर कोई अपनी बात को रखने के लिए, तो देखिए स्विफ्ट जो थे वो टोरी पार्टी के साथ थे और ब्रिलियंट लिखते थे, यानी कि बिटर कड़वी बातें लिखते थे, जबकि जोसेफ एडिसन जो थे वो आपके टेपेड बिग थे, यानी कि बिग पार्टी के लिए लिखते थे और बारमली लिखते थे। स्टील जो थे वो दोनों, रिचर्ड स्टील दोनों पार्टियों से जुड़े थे, बिग और टोरी से। तो यही कारण है कि जो एज है एटीन सेंचुरी का हाफ, फर्स्ट हाफ, तो golden age of political pamphleteering के नाम से जानी जाती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे पीरियोडिकल्स, मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स और इन राइटर्स के द्वारा लिखे गए पंपलेट की भरमार देखी जाती है। इस एज को क्लासिकल एज भी कहा जाता है। तो देखिए क्लासिकल शब्द का जहाँ पर अर्थ है वो आपके रोमन और आपके ग्रीक राइटर्स के अनुसार उनकी ही इमिटेट करके लिखना ही आपकी क्लासिकल बन जाता है। तो जान लेते हैं the eighteenth century particularly its first half is also called the classical age of eighteen English literature on account of two reasons. तो डब्ल्यू एच ऑडन दो कारण बताते हैं, उन कारणों को समझिए। क्या कहते हैं? The poets and critics of this age believe that works of the writers of classical antiquity. तो इस समय के जो लोग थे, जो पोइट थे, चाहे प्रोज राइटर हों, क्रिटिक रहे हों, वो ये मानते थे कि जो एंशिएंट क्लासिकल राइटर हैं, जिसमें रोमन राइटर्स हैं और आपके ग्रीक राइटर्स हैं, और विशेष तौर पर जो आपके रोमन राइटर्स हैं जिन्होंने लैटिन में लिखा, presented the best model and the ultimate standard of literary taste. तो इंग्लिश के लिए उन्होंने एक उपयुक्त मॉडल का काम किया। तो इन्हीं मॉडल्स पर और विशेष तौर पर रोमन मॉडल्स पर इंग्लिश राइटर्स ने इमिटेट किया, उन्हीं का अनुसरण किया। यही कारण है कि इनको क्लासिकल एज से जाना जाता है। और दूसरी बात वो बताते हैं कि like, like these Latin writers they had little faith in prompting and guidance of individual genius. इस पॉइंट को समझिए। जो आपके लैटिन राइटर्स थे, जो आपके ग्रीक राइटर्स थे, तो वो अपने इंडिविजुअल जो उनका फेथ था उस पर विश्वास नहीं करते थे, बल्कि जो सेटअप ट्रेडिशंस थी, जो सेटअप टेंडेंसीज थी, जो मॉडल थे उसी पर लिखा करते थे। तो ये राइटर भी, जो इंग्लिश राइटर भी थी, थे, उन्होंने भी much in laws and rules imposed by the authority of the past, जो पास्ट की अथॉरिटी ने जो रूल्स और टेंडेंसीज बनाई थी उसी को ये अनुसरण करते थे। तो यहाँ पर एक बात और समझनी है कि एलिजाबेथन एज में आपकी इमेजिनेशन देखने को मिलती है, एंथुइज्म देखने को मिलता है, फ्रीडम देखने को मिलती है, लेकिन इस एज में प्राचीन जो राइटर्स थे उनके लॉज के अनुसार ही लिखा जाता था। दो टेंडेंसी हो गई। अब यहाँ तक पोप कहते हैं कि those rules of old discovered not devised are nature still but nature methodised. तो क्या कहने का मतलब है, यहाँ कह रहे हैं कि जो एंशियंट क्लासिकल राइटर थे उनके जो रूल्स थे वो डिवाइस्ड नहीं थे, यानी कि उनको इन लोगों ने बनाया नहीं था, बल्कि वो डिस्कवर्ड थे, उनको खोजा था, यानी कि वो सदियों से वैसे ही चले आ रहे थे। आर नेचर स्टिल, उनका स्वभाव लगातार एक सा था, एंड नेचर मेथोडाइज्ड, और वो जो उनका जो नेचर था वो व्यवस्थित किया हुआ था, ना कि बनाया हुआ। तो यहाँ पर जो दो रूल्स की बात हो रही है वो रूल्स कौन से हैं? वो रूल्स हैं एंशियंट रोमन और ग्रीक लिटरेचर के रूल्स। और पोप ने अपना जो थीम दी है जो आपकी क्लासिसिज्म की, वो इनके ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म देखने को मिलती है, और ये as a critical statement of new classical principles इसमें दिखाए गए हैं। और आप जानते हैं कि एलिजाबेथन एज में बेन जॉनसन आपके क्लासिकल राइटर कहलाते हैं, क्योंकि उन्होंने रोमन पोइट हॉरेस को फॉलो किया था। और पोइम पोप की ट्रांसलेशन इलियड और ओडिसी और हॉरेस के ओड जो हैं ये क्लासिकल मॉडल पर बेस्ड हैं। और एटीन सेंचुरी को Neo-classical Age कहा जाता है, क्योंकि राइटर्स इस समय के जो राइटर्स ने हैं looked back the ideas and art form of classical times, क्योंकि क्लासिकल टाइम्स के रोमन और ग्रीक टाइम्स के जो राइटर्स थे, पोइट्स थे, उनके आइडियाज़ को फॉलो किया। और बेसिकली इन्होंने हीरो कपलेट को फॉलो किया।
यही कारण है इस देश, इस समय की जो पोइटिक रचनाएँ हैं वो सब हीरोइक कपलेट में लिखी गई हैं। और जैसा कि अभी पढ़ा बता चुका हूँ मैं कि जो एटीन सेंचुरी ने replace Renaissance emphasis on imagination, Renaissance period में जो इमेजिनेशन पर जोर दिया जाता था, इस एज के राइटर्स ने इमेजिनेशन को नकार दिया। On invention, experiment on mysticism, जो रहस्यवाद की बातें थीं, नए नए इन्वेंशन थे, उन सबको नकार दिया। इन्होंने जो जोर दिया केवल क्लासिकल राइटर्स पे, और जो जैसे कहते हैं मीटर अपनाया तो वो आपका हीरो कपलेट अपनाया। तो their emphasis was on order and reason, on restraint and on common sense. बस इसी बात को इन्होंने अपनाया, रेस्ट्रेंट रखा, यानी कि क्लासिक जो आपके रोमान सॉरी हीरो कपलेट में ही लिखा, बंदकर लिखा, जो रूल्स एंशियंट थे उन्हीं में बंदकर लिखा। अब इसे एगस्टन एज क्यों कहा जाता है? देखिए एगस्टन एज का मतलब है आपका जो रोम के शासक रहे हैं फर्स्ट सेंचुरी बीसी के, फर्स्ट सेंचुरी बीसी के जो एम्परर रहे, बादशाह रहे एगस्टस, तो उनके समय में जो लिटरेरी फील्ड में डेवलपमेंट हुआ तो वही डेवलपमेंट यहाँ होता है, इसलिए इस एज को एगस्टन एज कहा है, कहा जाता है, क्योंकि उन्हीं राइटर्स को इस एज के राइटर फॉलो करते हैं, इमिटेट करते हैं, तो इस एज को इसी कारण एगस्टन एज कहा जाता है। अब पढ़ लेते हैं। The term Augustan age comes from the self conscious imitation of the original Augustan writers Virgil, Horace, Cicero and other classical writers. तो कहने का मतलब है eighteenth first half of the eighteen century के जो राइटर्स थे उन्होंने एगस्टन एज के जो राइटर थे हॉरेस, वर्जिल, सिसरो और दूसरे जो राइटर्स रहे हैं उनको इन्होंने इमिटेट किया, उनका अनुसरण किया। यही कारण है इस एज को भी एगस्टन एज के नाम से जाना जाता है। एक पॉइंट और जानते हैं कि बादशाह एगस्टस कौन थे, तो ये थे आपके Augustus Caesar, Roman emperor Augustus Caesar थे, जो पावर में आते हैं assassination of Julius Caesar in 44 BC, 44 BC में जो जूलियस सीजर का कत्ल कर दिया जाता है, उसके बाद एगस्टस सीजर रोमन बादशाह बनते हैं and regarded as the first Roman emperor.
तो the age of Emperor Augustus was the golden period, the classical age of Latin literature in Roman Empire. तो रोमन एम्पायर की जो लिटरेचर के फील्ड में इस एज को गोल्डन एज कहा जाता है। तो the writers of eighteen century, specially first half of the eighteen century, imitated the literary forms of and themes of the original Augustus writers such as Virgil, Horace, Cicero and other writers. तो समझ गए होंगे ये बात को, तो क्यों इसको एगस्टस एज कहा जाता है। अब हम इस एज के थोड़े से राइटर्स पढ़ लेते हैं और उनके कंट्रीब्यूशन को पढ़ लेते हैं। देखिए, अलेक्जेंडर पोप का जो नाम आता है वो स्पेशली नाम आता है हीरो कपलेट और इनके मॉक हीरोइक पोएम के कारण। और दूसरा इनका नाम जाना जाता है वो है आपके, इन्होंने होमर की इलियड और ओडिसी को ट्रांसलेट किया इंग्लिश में, उसके नाम से बहुत फेमस है। तो इनकी सबसे जो पहली रचना है 1709 की, वो पास्टोरल्स है और इनका पहला पोइटिकल वर्क माना जाता है। और दूसरे ध्यान से सुनना, ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म जो 1711 में पब्लिश होती है, तो ये आपका क्लासिकल जो थीसिस हैं, क्लासिकल जो थ्योरीज हैं, वो इसमें देखने को मिलती हैं। और ये पोइम है, देखिए सुनने में आपको ऐसे लग रहा है और लग रहा होगा ये कोई प्रोज वर्क होगा, कोई ऐसे वर्क होगा, लेकिन ये प्रोज वर्क नहीं बल्कि क्या है, it is one of the first major poems published in 1711। 1711 में बहुत बड़ी पोइम मानी जाती है और ये जानी जाती है इसके कोटेशंस के कारण। क्या है, to err is human, to forgive is divine. गलतियां करना मानव स्वभाव है और क्षमा करना दिव्य स्वभाव है। Little learning is a dangerous thing, अल्प ज्ञान जो है खतरनाक होता है। Fools rushes in where angels fear to tread, मूर्ख लोग वहाँ जाते हैं, चले जाते हैं जहाँ पर विद्वान लोग जाने से डरते हैं। तो ये जो सारी कोटेशंस हैं ये सब इसी पोइम से ली गई हैं। दूसरा, आप ये तो बहुत फेमस है, सबने पढ़ी होगी, रेप ऑफ द लॉक। तो रेप ऑफ द लॉक जो है ये आपकी मॉक हीरोइक पोइम है और जो आपके हीरो कपलेट में लिखी गई है, 1712 में पब्लिश होती है। डंसियट भी 1728 की आपकी मॉक हीरोइक पोइम है और ये नरेटिव पोइम है। अब आती है विंडसर फॉरेस्ट, ये भी पोइम है।
और ये भी नैरेटिव हीरोइक कपलेट में लिखी गई है। अगले फिर एक इनका क्रिटिकल वर्क है ऐसे ऑन मैन। अब आप फिर समझिए, ये ऐसे ज़रूर है लेकिन पोइम है। It is a philosophical poem in heroic couplet. ठीक, फिलोसफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है अगला वाला, ये क्या है? It attempts to vindicate the ways of God to man. जिस प्रकार जॉन मिल्टन ने पैराडाइज लॉस्ट में लिखा है justifies the ways of God to man, कि ईश्वर ने जो तरीके दिए हैं मनुष्य के लिए वो सब उपयुक्त हैं, कोई भी गलत नहीं है। तो इन्हीं बातों को इन्होंने vindicate the ways of God to man इसी को प्रूव किया है। तो कह सकते हैं पैराडाइज लॉस्ट का ये दूसरा तरीका है सिद्ध करने का। हालाँकि पैराडाइज लॉस्ट की तरह नहीं लिखी गई है, ना ही वो थीम है, बल्कि मन ईश्वर के जो प्रावधान हैं, जो थ्योरीज हैं और जो प्रिंसिपल्स हैं वो मनुष्य के लिए उपयुक्त हैं, इस बात को सिद्ध किया गया है। इसकी लाइन समझिए, जिससे लाइन ली गई है, act well your part there all the honour lies. बोले जो आपके हिस्से में है, मनुष्य जो कर सकता है वो अच्छी तरह करे, बोले यहीं से मनुष्य को जो है वो सम्मान मिलेगा। फिर ये ह्यूमन नेचर को समझने की बात करते हैं, नो देन दाई सेल्फ, पहले अपने आप को जानो। Presume not God to scan, ये कल्पना मत करो, ये बात मत मानो कि ईश्वर आप पे जो करेगा आपके लिए करेगा, ईश्वर नहीं करेगा। The proper study of mankind is man. अगर मनुष्य का अध्ययन करना चाहते हैं, मानवता का अध्ययन करना चाहते हैं तो मनुष्य का अध्ययन कीजिए। वो क्या तर्क देते हैं? वो तर्क देते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग है उसके अपने, उसको अपने बिहेवियर को स्वयं जज करना चाहिए कि उसका नेचर कैसा है, उसमें कितनी पावर है, क्या-क्या उसकी लिमिटेशंस हैं, क्या-क्या उसकी स्ट्रेंथ है और क्या-क्या उसकी वीकनेस है। इन सबको जानने की कोशिश करिए। तो यही है proper study of mankind is man. इन्होंने ट्रांसलेशन, होमर को ट्रांसलेट किया, तो होमर की इलियड को ट्रांसलेट किया 1715 से लेकर के 1720 तक, और ओडिसी को ट्रांसलेट किया 1726 में, और काफ़ी ग्रेट ट्रांसलेशंस हैं। और इनका जो एपिस्टल टू डॉक्टर आर्बुथनॉट है जो 1735 में पब्लिश होती है, ये भी आपके पत्र हैं, लेकिन ये पत्र क्या है, ये पोइटिक वर्क है।
तो it is a satire in poetic form address to his friend John Arbuthnot a physician. और ये भी आपकी हीरोइक कपलेट में लिखी गई है। अभी देखा सारी रचनाएँ इनकी हीरोइक कपलेट में ही है। It has been called the Pope's most directly autobiographical poem. अब यहाँ से हमने प्रश्न बनाने की कोशिश की है। ये प्रश्न देखिए, विच इज और आर पोइटिक वर्क और वर्क्स बाय अलेक्जेंडर पोप। तो देखिए एन एसे ऑन क्रिटिसिज्म आपका प्रोज वर्क लग रहा है लेकिन है poetic work. An essay on man prose work लग रहा है, है पोइटिक वर्क। विंडसर फॉरेस्ट भी पोइटिक वर्क है। तो कहने का मतलब है ये तीनों ही आपके पोइटिक वर्क हैं। अब जोनाथन स्विफ्ट आप जानते हैं कि एंग्लो आयरिश राइटर और क्लर्जीमैन रहे हैं और ये फेमस हैं अपने सटारिकल वर्क के लिए। तो Swift is widely acknowledged as the greatest prose satirist in the history of English literature. सबसे बड़े सटारिस्ट माने जाते हैं। और रचनाएँ में इनकी जो टेल ऑफ टब है प्रोज वर्क है सटायर का, बैटल ऑफ बुक भी सटारिकल वर्क है, गुलिवर्स ट्रेवल्स आप सबने पढ़ा है, और ये आपका ह्यूमन नेचर पर ट्रेवल्स टेल है और ये सटारिकल वर्क है जिसमें गुलिवर्स इन लिलीपुट आपने पढ़ा होगा। अगले जो राइटर हैं वो जोसेफ एडिसन और रिचर्ड स्टील हैं। ये दोनों राइटर्स जाने जाते हैं अपने टेटलर के लिए, और आप जानते हैं टेटलर स्टील का पीरियडिकल है यानी कि मैगजीन है, और स्पेक्टेटर को दोनों लिखते हैं। और दोनों ही जो पीरियडिकल्स हैं, जर्नल्स हैं, ये पहले ही पब्लिकेशन से पूरे लंदन में फेमस हो जाते हैं। तो ये दोनों राइटर्स अपने जो ऐसे सीरीज पब्लिश करते हैं इन मैगजीन्स में, इसी कारण ये दोनों फेमस हैं। और कैटो जो है वो जोसेफ एडिसन की एक ट्रेजेडी वर्क है और ड्रामा है। अब हम जानते हैं कुछ लिटरेरी करेक्टरिस्टिक्स की। अभी तक जो आपने पढ़ा बस वही है, उसका सार है कि एज जो है वो प्रोज की है, एज ऑफ रीजन और गुड सेंस की है, और it is called the age of Pope because Alexander Pope the representative poet of this period, क्योंकि जो अलेक्जेंडर पोप हैं वो इस एज के रिप्रेजेंटेटिव पोइट माने जाते हैं, प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं, तो इसलिए Age Of Pope भी कहा जाता है।
और अलेक्जेंडर पोप कहते हैं age of Pope followed nature, यानी कि नेचर को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर समझ लीजिए, यह जो नेचर का मतलब है वो नेचर ऑफ वर्ड्सवर्थ की नहीं है। ऐसा नहीं कि वर्ड्सवर्थ ने पेड़ पौधों प्रकृति के बारे में बात की, फूल और सारे सीजन्स की बात की, वो नेचर नहीं है। ये नेचर क्या है? It was in fact human nature, ये मा-, यह मानव स्वभाव की बात की गई है। तो आपने अभी ऊपर पढ़ा था, ऊपर अभी पढ़ा था जो एन एसे ऑन मैन से लाइन ली गई है, know then thyself presume not God to scan, the proper study of mankind is man. तो ह्यूमन बिहेवियर का तो क्या था, the aim of the writers was to copy man and manners and not to describe flowers and change of seasons. तो समझ गए होंगे यहाँ पर जो जोर दिया गया इस राइट, यहाँ के राइटर्स ने, वो study of human nature, human manners. As you know age of satire कही जाती है, और जोनाथन स्विफ्ट रहे हों, पोप रहे हों, एडिसन स्टील रहे हों, ये सारे के सारे सटारिकल राइटर्स थे। और इसी एज को जो राइटर्स थे वर अगेंस्ट एनीथिंग रोमांटिक, कोई भी चीज़ रोमांटिक थी उसके विरोध में थे। इमेजिनेशन को इन्होंने धता बताई, उसको नकार दिया। और lucidity of language was least, language की ल्यूसिडिटी जो तरलता थी वो सबसे कम थी। क्यों? क्योंकि लैंग्वेज में इन्होंने पोइट्री में केवल और केवल हीरो कपलेट को मान्यता दी। बोले अपने जो एक्सप्रेशन है वो केवल आप हीरो कपलेट में लिखेंगे, तो ल्यूसिडिटी गायब हो गई। The language of the poetry became gaudy, artificial, stilled, rational and intellectual. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस एज की जो लैंग्वेज थी वो गॉडी हो गई, यानी कि भड़कीली हो गई। दूसरी बात करें कि जो आपके लैंग्वेज थी वो आर्टिफिशियल हो गई। आर्टिफिशियल कैसे? देखिए, अगर आप नियम में बंद कर लिखेंगे, रूल्स में लिखेंगे और केवल हीरो कपलेट में ही लिखना है, अपनी इमेजिनेशन को नहीं बताना है, केवल ओल्ड रूल्स को फॉलो करना है, तो आपकी जो नेचुरल इमेजिनेशन है, फीलिंग्स है, वो सब गायब हो जाएंगी। तो जो लैंग्वेज है वो नेचुरल है कि आर्टिफिशियल बन जाएगी। स्टिल्ड थी यानी कि वो आपकी शांत हो जाएगी। और जब आप इन बातों को लिखोगे तो आप तर्कसंगत बातों को लिखोगे, क्योंकि भाव व्यक्त नहीं कर सकते, वहाँ तर्क व्यक्त करोगे और फिर वहाँ बुद्धि का प्रयोग करोगे। तो यही कारण है कि तो इस एज की जो लैंग्वेज थी वो गॉडी, आर्टिफिशियल, स्टिल्ड, रेशनल और इंटेलेक्चुअल हो गई।
हर चीज़ के कारण से होते हैं। बाद में आप जानते हैं कि जो एज ऑफ रोमांटिसिज्म थी उसमें नेचर को जोर दिया गया, रूरल लाइफ को रोल जो जोर दिया गया और यहाँ पर अर्बन लाइफ को जोर दिया गया। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.